हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं Sahil Charaya तहे दिल से आपका स्वागत करता हूं एंड उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से अपने एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे। तो स्टूडेंट, आज अपने डिस्कस करने वाले हैं MS Power Point की शॉर्टकट कीज़ को। इससे पहले मैंने आपको MS Word, MS Excel, Windows, browser की शॉर्टकट की कवर करवा दी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है आप ज़रूर उसे देख लीजिएगा एंड प्रॉपर वे में अपने एग्ज़ाम के लिए आप इसे प्रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में काफ़ी जो क्वेश्चन है आपकी शॉर्टकट की के ऊपर आते हैं। तो वन स्टॉप सॉल्यूशन आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। ऑल Important Shortcut Keys जो आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है उसकी प्लेलिस्ट भी आपको मिल जाएगी। आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए पावर पॉइंट की शॉर्टकट कीज़ को कवर अप करते हैं। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा ताकि मैक्सिमम कैंडिडेट कवर कर पाएँ। तो देखिए पावर पॉइंट की जो शॉर्टकट कीज़ है, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो डिफरेंट जो शॉर्टकट कीज़ हैं उसे अपने यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। देखिए एम एस वर्ड की अगर आपने पावर शॉर्टकट की नहीं की है तो बहुत सारी शॉर्टकट कीज़ हैं जो कॉमन चलती हैं, जैसे कॉपी, पेस्ट, न्यू फाइल की, या अगर आपको की टिप को ऑन करना है, या आपको फ़ोन डायलॉग बॉक्स को ओपन करना है, या आपको बोल्ड करना है, टैली करना है, सुपरस्क्रिप्ट करना है, मैक्रो ओपन करना है, तो वो बेसिक्स जो शॉर्टकट की हैं वो कॉमन रहेगी। तो देखिए मैं वीडियो की लेंथ को बढ़ाना नहीं चाहता। अपने यहाँ पर क्या करेंगे, पावर पॉइंट में जो डिफरेंट शॉर्टकट कीज है जो स्पेसिफिकली पावर पॉइंट में यूज होती हैं हम उसे डिस्कस करेंगे। और ये बहुत कम है, इसलिए मैं इसकी लाइव सेशन लेकर आपको एक रिकॉर्डेड वीडियो प्रोवाइड करवा रहा हूँ। ठीक है, तो पाँच से सात शॉर्टकट की हैं उसको अपने यहाँ पर कवर अप करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहली जो शॉर्टकट की है उसे अपने कवर अप करते हैं और कंप्लीटली टारगेट करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, जो पहली शॉर्टकट की है उसको अपने कवर अप करते हैं। ठीक है, देखिए अगर आपको न्यू फाइल को ओपन करना है या फिर न्यू प्रेजेंटेशन को ओपन करना है तो आपकी जो शॉर्टकट की रहेगी वो रहेगी कंट्रोल प्लस एन। और ये कॉमन है, चाहे आप वर्ड में या एक्सेल में आप इसे यूज करो, न्यू फाइल की शॉर्टकट की कॉमन रहती है। और ये मैंने क्यों करवाई, क्योंकि स्टूडेंट अक्सर कंफ्यूज होता है जब यहाँ पर बात आ जाती है न्यू स्लाइड की, इसलिए मैंने ये ऊपर वाली कवर करवाई आपको। न्यू स्लाइड की शॉर्टकट की यहाँ पर क्या होती है, वो होती है कंट्रोल प्लस एम।
अब आप डॉक्यूमेंट में जाओगे, वहां न्यू पेज होगा, वहां उसकी शॉर्टकट की अलग है, that is control plus enter. आप जब एक्सेल में जाओगे वहां पेज को बोला जाता है वर्कशीट या शीट, वहां न्यू शीट की शॉर्टकट की अलग है, that is shift plus F eleven या फिर alt plus shift plus F one. तो वो सारी चीजें अपनों ने एक्सेल या वर्ड की जो शॉर्टकट कीज है उसमें कवर कर रखी हैं, आप उन वीडियोस को जरूर देख लेना। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि इन शॉर्टकट कीज को जब आप अच्छे से कवर कर लोगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है जी, तो इसे आपको अच्छे से कवर करना है। अब यहां पर बात करें, अगर आपको स्लाइड शो को स्लाइड शो करना है, ठीक है जी, तो उसकी शॉर्टकट की क्या होती है। तो स्लाइड शो आपका दो तरीके का होता है, एक होता है फ्रॉम बिगिनिंग, आप बिगिनिंग से स्लाइड शो करना चाहते हो तो उसकी शॉर्टकट की रहती है आपकी F5, उसकी जो शॉर्टकट की रहती है वो रहती है F5। और अगर आपकी यहां पर रहता है करंट स्लाइड जो आपने ओपन कर रखी है वहीं से आप स्लाइड शो करना चाहते हो, slide show from current slide, तो उसकी शॉर्टकट की आपकी रहती है shift plus F five, shift plus F five. ठीक है जी। नेक्स्ट अगर अपनी बात करें आपकी रहती है, अगर आपको स्लाइड शो को एंड करना है तो उसकी शॉर्टकट की क्या रहती है, वो रहती है आपकी एस्केप की। नेक्स्ट आ जाता है डुप्लीकेट स्लाइड की शॉर्टकट की क्या है। डुप्लीकेट स्लाइड की शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस डी। ठीक है, अब देखिए ये जो कंट्रोल प्लस डी है ना, ये एम एस वर्ड में यूज होता है फोन डायलॉग बॉक्स के लिए, जिन भी कैंडिडेट ने कवर कर रखा है उनको पता होगा। तो यहाँ फॉन्ट डायलॉग बॉक्स की शॉर्टकट की क्या होगी वो इंपॉर्टेंट है। तो अपनों ने फॉन्ट डायलॉग बॉक्स की अल्टरनेट कर रखी है, वो यहाँ पर यूज हो जाएंगी फॉन्ट डायलॉग बॉक्स, या इसे आप फॉर्मेट डायलॉग बॉक्स भी बोल सकते हो। उसे आपको चेक करना है, तो उसकी शॉर्टकट की है control plus shift plus F, या आप यूज कर सकते हो control plus shift plus P, ये आपकी हो जाएगी। ठीक है, मैं नीचे लिख देता हूं, यहाँ पूरा नहीं आ रहा अपने पास, control plus shift plus P.
ये आप यूज कर सकते हो। ठीक है, तो ये आपकी इंपॉर्टेंट सेवन शॉर्टकट की हैं जो आपकी पावर पॉइंट में यूज होती हैं, डिफरेंट शॉर्टकट की जो स्पेसिफिकली पावर पॉइंट में यूज होती हैं। ऑल जो रिमेनिंग है शॉर्टकट की वो कॉमन रहेंगी, ऑल रिमेनिंग जो शॉर्टकट कीज हैं वो सेम रहेंगी एज एम एस वर्ड। ठीक है, एम एस वर्ड की जो वीडियोस है वो आपको जल्दी से मिल जाएगा। ठीक है, आप उसे देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये सारी शॉर्टकट कीज आपने कवर कर ली होंगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ शानदार नए कॉन्सेप्ट्स के साथ, नए प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ with detailed solution. So thank you very much everyone. See you soon in the next class. Bye bye, take care.